ॐ मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति। श्लोक नंबर अध्याय बारह, श्लोक नंबर सात आठ। तेषाम् अहं समुद्धर्ता मृत्यु संसार सागरात् भवामि न चिरात् पार्थ मय्यावेशित चेतसाम। भगवान कहते हैं, हे अर्जुन, उन मुझमें चित्त लगाने वाले प्रेमी भक्तों का मैं शीघ्र ही संसार रूप मृत्यु रूप संसार समुद्र से उद्धार करने वाला होता हूँ। मृत्यु रूप संसार समुद्र से उद्धार करने वाला। मय्यावेशित चेतसाम। तो भगवान कहते हैं जो मुझमें चित्त लगाने वाले हों, तो जैसे पिछले श्लोक में आया था, भगवान कह रहे हैं चित्त लगाने का अर्थ है अनन्य भक्ति। अनन्य भक्ति का अर्थ है कि अब अन्न नहीं है, हर क्रियाकलाप में, व्यवहार में, नाम रूप में सब एक परमात्मा को देख रहे हैं। तो जो जिसके साथ हम व्यवहार कर रहे हैं वो भी परमात्मा, जो मेरे साथ व्यवहार कर रहे हैं वो भी परमात्मा का कृत्य है। तो चारों ओर पशु, पक्षी, प्राणी, जगत जो भी है, सबके प्रति ये भाव के सब परमात्मा के रूप हैं, अनन्य भाव से। मैया वेत चेतसाम, भगवान कहते हैं, मैया वेशित चेतसाम, जो मुझमें चित्त लगाने वाले प्रेमी, उनके लिए फिर कोई दूसरा नहीं है। सागर की हर लहर में, हर तरंग में, हर बुदबुदे में उन्हें सागर देख रहा। संपूर्ण इस दृश्य जगत में सब कुछ परमात्मा का रूप देख रहा है, वो किसी के प्रति राग और द्वेष नहीं। राग और द्वेष, राग है तो द्वेष आएगा। तो द्वेष का कारण द्वेष नहीं है, द्वेष का कारण भी राग है। एक सिक्के के दो पहलू हैं कि राग है, कुछ के प्रति राग है तो कुछ के प्रति द्वेष हो जाएगा, कोई मित्र है तो कोई शत्रु भी हो जाएगा। लेकिन सबके साथ अगर मेरापन है, सब में भगवान को देख रहे, तो राग द्वेष से मुक्त होके वहां प्रेम आ जाता, प्रेम का भाव आ जाता। मैया वेत चेतसा भगवान कहते हैं, फिर उसे एक रूप दिखता है। और देखो, भक्ति में मार्ग मुख्य रूप से सगुण उपासना में भाव की प्रधानता है, प्रेम की प्रधानता है। अगर प्रेम ना हो तो राग द्वेष से तो संसार से हम बंधे हैं। राग और द्वेष बंधन का कारण है, दुख का कारण है, अशांति का कारण है, कलह का कारण है। और जब, क्योंकि राग द्वेष में परमात्मा का ही हमने विभाजन किया, आधा परमात्मा प्रिय है, आधा परमात्मा अप्रिय है, आधा परमात्मा शत्रु है, आधा परमात्मा मित्र है, तो हमने परमात्मा का ही विभाजन कर दिया आधे आधे में। जैसे कोई व्यक्ति किसी के आधे शरीर से प्रेम करे, आधे से नफरत करे, तो क्या उसका प्रेम सच्चा होगा, सही होगा? प्रेम का अर्थ है संपूर्ण से, समग्रता से। जब उसे खंड खंड में हम कर तोड़ते हैं तो प्रेम फिर नहीं हो सकता। प्रेम जब होगा तो अखंड होगा, टुकड़ों में नहीं होगा। तो परमात्मा का अनन्य भाव है अखंड में परमात्मा को। और कुछ लोगों को मैं देखते हैं कि जो प्रेम शब्द से डरते, लेकिन कहते भगवान, कहते हैं एक बार जगत गुरु रामानंदाचार्य के पास कोई व्यक्ति आता और उनको कहता कि मुझे भगवान के दर्शन करना है। जब रामानुज के पास कोई व्यक्ति आता, मुझे भगवान के दर्शन करना है, भगवान के दर्शन कैसे हो, और जैसी भक्ति भाव प्रेम आप में है ऐसी भक्ति भाव प्रेम मुझमें भी आए, तो का कोई उपाय बताओ, कोई साधना बताओ, कैसे भगवान को पाया जा सके। कहते हैं रामानुज जी ने उनको पूछा, ये बताओ तुमने कभी किसी से प्रेम किया है?
कभी किसी से तुम्हारा प्रेम रहा है? उसने कहा, अरे इस प्रेम के झंझट से तो मैं सदा दूर रहा। प्रेम के झंझट से तो सदा दूर रहा, मुझे तो परमात्मा पाना है। प्रेम रेम हमें नहीं चाहिए। रामानुज ने फिर भी कहा, नहीं याद करो, कभी किसी बालक को किया हो, किसी वृद्ध को किया हो, कभी स्त्री को किया हो, पुरुष को किया हो, किसी फूल को किया हो, किसी वृक्ष को किया हो, किन्हीं पक्षियों को किया हो, कभी किसी से प्रेम किया हो? उसने कहा, प्रेम रेम की बातों में मुझे ना उलझाओ। प्रेम से तो मैं सदा भागा, दूर रहा। प्रेम से तो सदा दूर रहा, प्रेम से तो सदा भागा, प्रेम की तरफ़ से तो मैंने आँखें बंद की। रामानुज ने फिर एक बार पूछा, तीसरी बार याद करो, अभी नहीं सही, आज से दस साल पहले अपनी जवानी में, अपने बचपन में कभी किसी को प्रेम किया? वो व्यक्ति और गुस्से में आ जाता, आप व्यर्थ मेरा नाहक समय खराब कर रहे हो। अगर आपको नहीं कुछ आता हो तो मत ना इनकार करिए, मुझे उलझा रहे हो प्रेम की इस बातों में। तो रामानुज ने कहा, फिर तो बहुत मुश्किल है। तुम्हारे जीवन में अगर प्रेम की कभी कोई किरण ही ना उतरी तो उस परमात्मा तो परम प्रेम है। तो उस परम प्रेम के सूर्य तक तुम पहुंचोगे कैसे अगर एक किरण भी ना उतरी हो? जीवन में अगर एक किरण उतरी होती प्रेम की कभी और कहीं तो शायद उसी को हम साधन बना लेते उस परम प्रेम तक, परम परमात्मा तक पहुँचने के लिए, परम प्रकाश तक पहुँचने के लिए, परम पुंज तक पहुँचने के लिए, क्योंकि परमात्मा परम प्रेम है। जैसे सूर्य की एक किरण भी अगर हमने जानी है, आँख है तो हम उस महासूर तक पहुँच जाएँगे, उस सूर्य तक पहुँच जाएँगे, उस परम प्रकाश तक पहुँच जाएँगे। ऐसे ही परमात्मा है परम प्रेम। अगर हमने कोई भी जीवन में प्रेम ही नहीं किया है, प्रेम की तरफ़ से ही आँख बंद की है, तो वो प्रेम से आँख बंद नहीं की है, वो परमात्मा से आँख बंद की है। और जिसने परमात्मा से ही आँख बंद की हो और वो कहे रोशनी की कोई बात बताओ कि अंधेरा कैसे हटे, अंधेरा हटाना नहीं पड़ता है, दिया जलाना पड़ता है, अंधेरा हटाना नहीं पड़ता है। राग द्वेष से वो ही मुक्त होगा कि जो राग द्वेष वही मुक्त होगा जिसके अंदर प्रेम पैदा हुआ। जब प्रेम पैदा होता है तो राग द्वेष नहीं, राग द्वेष है खंड खंड में और परमात्मा है अखंड में, परमात्मा अखंड में। इसलिए भगवान कहते हैं जो अनन्य भाव से मेरे साथ मैया वेश चेतसम, जो अनन्य भाव से भगवान के साथ लगा हुआ है और मृत्यु रूप संसार सागर से। अब कुछ लोगों को देखो, अगर इंसान में, मनुष्य में, पशु पक्षी प्राणियों में परमात्मा को नहीं देख पा रहे तो उन्हें मूर्तियों में भगवान दिखेगा। सोचो, पत्थर की मूर्तियों में उन्हें भगवान दिखेगा जब तक उन्हें इंसान में भगवान नहीं दिख रहा। इंसान के प्रति कठोरता है, परमात्मा के प्रति आँसू बहाते हैं, मूर्तियों के लिए आँसू बहाते हैं। कितने लोगों को मैंने देखा मूर्तियों के लिए मंदिर में मूर्तियों के बंगले बनवाने के लिए पाँच पाँच सात सात लाख रुपए लगा देते, एक दिन के फूलों का बंगला बनेगा और वो शायद चार छह घंटे में फूल कुमला जाते, लेकिन वो फूलों का बंगला एक मूर्ति के लिए, जैसे ना गर्मी है ना सर्दी है ना परमात्मा को हम बंगला बना के देंगे, और उल्टा हम परमात्मा को बंगला बना के देते, पाँच सात लाख रुपए लगाते हैं और फिर हम बड़ा बंगला उनसे मांगते हैं कि हमने तुम्हें बंगला बना के दिया, बड़ा बंगला तुम मुझे दे दो, हमने पाँच सात लाख का बंगला लगवाया, तुम पाँच सात करोड़ का हमें दे दो। ये बंगला भी तुम्हारा इन्वेस्टमेंट हो गया कि बदले में और बड़ा बंगला चाह रहे हो, और उन जिनसे तुम चाह रहे हो उन्हें दोगे कैसे? अगर वो कोई भिखारी है तो दे, देगा कैसे हमें? अगर वो दीनहीन भिखारी है जिसके अपने पास घर नहीं, वो हमें कैसे घर देगा? जिसके पास अपना बंगला नहीं, वो हमें कैसे बंगला देगा? और अगर जो सर्वसमर्थ है, सर्वसमर्थ है, सर्वशक्तिमान है, उसे उसे हम देंगे क्या? अगर कुछ दे सकते हैं तो एक भाव दे सकते हैं, प्रेम दे सकते हैं, अपना झूठा ये अहंकार दे सकते हैं कि मेरा कुछ है। और परमात्मा के भाव में, भक्ति में सबसे बड़ा कोई समर्पण है, सबसे बड़ी कोई साधना है, तो साधना यही है, इस अहंकार का त्याग, इस मैं का त्याग। कुछ लोगों को देखो मंदिर के अंदर जाके मूर्ति के सामने आँसू बहाते हैं, और जब बाहर निकलते हैं तो वो कहीं कोई भाव नहीं रहता, कहीं कोई करुणा नहीं रहती, कहीं कोई प्रेम नहीं रहता। भगवान कहते हैं मैया वेश चेत का अर्थ यही है कि जो सब में एक विराट को देख रहा, एक परमात्मा को देख रहा। जब भाव है, प्रेम है, तो ये नहीं है कहाँ और कहाँ नहीं। कहते रबिया नाम की एक फकीर, रबिया नाम की एक फकीर थी, उसके पास कहते हैं एक हसन नाम का दूसरा फकीर आया। तो एक दिन सुबह हसन ने रबिया से किताब, पवित्र ग्रंथ कुरान मांगी पढ़ने के लिए, और जब कुरान मांगी पढ़ने के लिए तो हसन ने जैसे कुरान खोली तो उसमें एक जगह कटा हुआ था, एक शब्द पर निशान लगा हुआ था, काटा गया था उस शब्द को। तो हसन ने पूछा, रबिया, किस नास्तिक के हाथ में ये किताब दे दी तूने? किस नास्तिक के हाथ में ये किताब दे दी तूने जिसने इस पवित्र ग्रंथ में भी संशोधन किया, इस पवित्र ग्रंथ को भी संशोधन किया, सुधारने की चेष्टा की, किस नास्तिक के हाथों ये दे दिया? रबिया से जब पूछा तो रबिया ने कहा, ये गुस्ताखी, ये भूल, ये अपराध मैंने ही किया, ये अपराध मैंने ही किया। तो हसन ने पूछा, रबिया तूने ये गुस्ताखी क्यों की, तूने ये अपराध क्यों किया? रबिया ने कहा, इसमें लिखा हुआ था शैतान से घृणा करो, इसमें लिखा हुआ था शैतान से घृणा करो, लेकिन जब से हमने परमात्मा को जाना, जब से परमात्मा को जाना, परमात्मा का स्वाद लिया, परमात्मा को जिया, अब घृणा जैसी कोई चीज ना रही, अब घृणा रही ही नहीं। अब परमात्मा हो, हो या शैतान हो, दोनों के लिए प्रेम ही प्रेम है। घृणा होती तो विभाजन करते, तो बंटवारा करते, तो सोचते कि किसे घृणा दें और किसे प्रेम दें। अब घृणा तो रही नहीं, प्रेम ही प्रेम है। चाहे शैतान है उसके लिए भी प्रेम है, परमात्मा है उसके लिए भी प्रेम है। सोचो, जिस दिन परमात्मा से प्रेम होता उसके उस दिन घृणा सदा के लिए खत्म हो जाती है। घृणा और प्रेम एक साथ नहीं रह पाएंगे, राग द्वेष रहेंगे लेकिन घृणा और प्रेम एक साथ नहीं रहेंगे। तो ऐसे ही है जैसे ये कोई कहे अंधकार और प्रकाश, अंधकार और प्रकाश कहें कि आधे कमरे में अंधेरा रखें, आधे में प्रकाश रखें, दिया भी जलाए और अंधेरा भी बना रहे, दोनों नहीं होते। दिया जला तो अंधेरा गया, अंधेरा है तो दिया नहीं जला। दिया का कोई चित्र हो सकता हम टांग ले बना के, दिया का कोई चित्र बना के टांग ले तो अंधेरा बना रहेगा। लेकिन जिस दिन असली दिया जगा, रोशनी आई, अंधेरा गया। इसलिए जिस दिन हमारे अंतःकरण में परमात्मा का प्रेम जगता, अनन्य भाव आता, फिर कोई दूसरा नहीं रहता। फिर किस किसके प्रति भाव को भाव होगा, किसके प्रति द्वेष होगा, किससे वैर होगा, किससे ईर्ष्या होगा, किससे भय होगा। और भगवान कहते हैं शीघ्र ही मुझ मृत्यु रूप संसार समुद्र से उद्धार करने वाला होता है। संसार समुद्र, मृत्यु रूप संसार समुद्र, जिसे हम संसार कहते हैं। संसार क्या है? संसार शब्द का अर्थ यही है, संसरति गच्छति इति संसारा, जो पल पल क्षण क्षण बदल रहा है, नाशवान है, क्षणभंगुर है।
एक बार कहते हैं किसी ने एडिशन किसी जग, एक वैज्ञानिक एडिशन कहीं प्रवचन लेक्चर दे रहा था और लेक्चर में उसने एक बात कही कि कुछ शब्द ऐसे हैं जिनका कोई अर्थ नहीं है, बिल्कुल झूठे शब्द हैं, जिनका बिल्कुल कुछ शब्द ऐसे हैं जो बिल्कुल झूठे हैं लेकिन शब्द चल रहे हैं। तो किसी ने पूछा ऐसा कौन सा शब्द आपको लगा जो झूठा है? तो कहते हैं एडिसन ने कहा रेस्ट। एडिसन ने कहा रेस्ट शब्द ऐसा है जो यथार्थ में है नहीं कहीं। संसार में कोई भी वस्तु रेस्ट में नहीं है, विश्राम में नहीं है, रुकी हुई नहीं है। हर चीज पल पल क्षण क्षण बदल रही है। एक नदी कहते ना, one can't step twice in the same river, एक आदमी एक नदी में दो बार स्नान नहीं कर सकता। जैसे हमने एक बार स्नान किया वो पानी बह गया, दूसरा आ गया। तो जैसे नदी बह रही है ऐसे ही सारा अस्तित्व, सारा जीवन, जगत ये बह रहा, ये बह रहा। और जो जन्म से मृत्यु की तरफ बह रहा है। और अगर देखा जाए तो एक एक कदम सनय सनय हम मृत्यु के नजदीक पहुंचते जा रहे। कहते ना, एक जन्मदिन मनाते, एक दिन जन्मदिन नहीं मना रहे, एक एक मृत्यु दिवस मना रहे, एक एक कदम मौत के निकट सिमटते चले जा रहे। गंगा जितनी भाग रही है, जितनी तेजी से भाग रही है, जितनी भाग चुकी है, उतनी ही नजदीक हो गई है सागर के, विलय के, समाप्त होने के। तो सारा संसार, सारी सृष्टि मृत्यु की तरफ जा रहा है। मृत्यु संसार सागरात, भगवान कहते हैं मृत्यु संसार सागर, मृत्यु रूपी संसार से। यहाँ हर कुछ परिवर्तन है। सोचो कुछ है अपरिवर्तन? शरीर तो परिवर्तित हो रहा है, हमारे विचार तो परिवर्तित हो रहा है, हमारी भावनाएं तो परिवर्तित हो रही हैं। और संसार का सारा दृश्य, एक पत्थर भी हम जिसे पत्थर कहते हैं वो पत्थर भी परिवर्तित हो रहा। हाँ, कोई किसी की अवधि कम ज्यादा हो सकती है परिवर्तन की। मजबूत से मजबूत बिल्डिंग आप बना लो, कोई हो सकता हल्की पूरी बिल्डिंग 10-20 साल में, 30 साल में, 50 साल में गिर जाएगी। मजबूत है तो कोई 100 साल में, और ज़्यादा मजबूत है कोई 500 साल में, और ज़्यादा मजबूत है कोई 1000 साल में। गिरेंगी सब, क्योंकि सब सनय सनय परिवर्तन सब में हो रहा है और मृत्यु की तरफ हो रहा है। एक एक कदम मृत्यु की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं।
बच्चा जवान हो रहा, जवान बूढ़ा हो रहा और बुढ़ापा मौत की तरफ जा रहा। एक पौधा लगा, नन्ना पौधा लगाते हैं, वो वृक्ष बनता है, वृक्ष फिर धीरे धीरे बूढ़ा होने लगता है, मौत की तरफ जाने लगता है। सारी सृष्टि, इसलिए भगवान कहते हैं मृत्यु रूप संसार समुद्र से। लेकिन जब भगवान कह रहे हैं मृत्यु रूप संसार, तो जहां मृत्यु रूप ये संसार है वहां कुछ अमृत भी है। नदी बह रही है क्योंकि नदी का तल नहीं बह रहा है, नदी का तल नहीं बह रहा है। चक्की चल रही है लेकिन कील नहीं चल रही है। इसलिए कहते हैं चक्की चलती देख के दियो कबीर, चलती चक्की देख के दियो, चलती हुई चक्की देख के कहते कबीर रोने लगे कि दो पाटों के बीच में साबुत बचा न कोई, दो पाटों के बीच में साबुत बचा, दो पाटों के बीच में कोई साबुत दाना नहीं बच रहा। और कहते हैं जब कबीर रोए तो कबीर का बेटा कमाल हंसा। तो बाप ने पूछा, कबीर ने पूछा कमाल से, तू क्यों हंस रहा? मैं तो रोया चक्की चलती देख के क्योंकि ये दो पाटों के बीच में साबुत बचा ना कोई, और तू क्यों हंस रहा? तो कहते हैं कमाल ने कहा मैं हंसला हा इसलिए कि कीली को जो गहरा हो ताको आंच ना आए। जिसने कीली का सहारा ले लिया वो बच गया, वो मृत्यु से मुक्त हो गया। स, स, इस शरीर में, संसार में जहां पे संसार दिख रहा है वहां हम चेतना भी है, वहां परमात्मा भी है। और परमात्मा अजन्मा है, परमात्मा अविनाशी है, परमात्मा नित्य है, सत्य है, सनातन है, शाश्वत है। तो जिसने शाश्वत का सहारा ले लिया, जिसने नित्य का सहारा साथ ले लिया, उसे रोना नहीं है, वो परमात्मा है। तो भगवान कहते हैं जो मेरा सहारा ले लेता है, सत्य का सहारा ले लेता है, शाश्वत का सहारा ले लेता है, नित्य का सहारा ले लेता है, वो संसार सागर में होते हुए भी संसार से, मृत्यु संसार सागर से समुद्रता, उसे मुक्त हो जाता। संसार में रहते हुए संसार से मुक्त हो जाता, संसार के दुख से, संताप से, पीड़ा से मुक्त हो जाता। पुराणों में कहानी आती है, कहते हैं एक कोई यात्री रास्तागीर पथिक जा रहा था जंगल के मार्ग से, तो उसने देखा आगे एक शेर को देखा बैठे हुए मार्ग पर। शेर को देख के वो भयभीत होता, भयभीत होके वो भागा, और जब वो भागा तो कहते शेर ने भी देख लिया, शेर उसके पीछे भागा। और ये भागता भागता पथिक यात्री एक अंधे कुएं में गिर जाता। अब अंधे कुएं में जहां गिरा उसमें नीचे पानी नहीं था, पानी नहीं था उसमें।
लेकिन उसके ऊपर एक डाल देखी, एक डाल फैली हुई थी तो उस डाल को पकड़ के वो कुएँ में लटक जाता। डाल नीचे थी डाल को पकड़ के कुएँ में लटक जाता। शेर ऊपर खड़ा हुआ है कि ये नीचे ऊपर आए तो मैं इसे डस खा लूँ। नीचे झाँक के देखा, कुएँ में नीचे उतरूं तो देखा काले विषधर नाग, काले काले विषधर नाग बैठे हुए हैं कि ये फण फैलाए कि ये नीचे गिरे तो इसे डस ले। नीचे कुएँ में गिरता है तो काले विषधर नाग डसेंगे, ऊपर निकल के आता है तो शेर खा लेगा। नीचे भी मौत, ऊपर भी मौत, चारों तरफ से मौत के बीच में जिस डाल को पकड़े खड़ा है, लटके हुआ है, जिस डाल को पकड़े लटका हुआ है, देखा उस डाल में भी दो चूहे लगे हुए, एक काला और एक सफेद रंग के दो चूहे लगे हुए, और डाल को काट रहे हैं, कुरत कुतर रहे हैं, डाल को कुतर रहे हैं, काट रहे हैं। ला डाल भी लगभग तीन चौथाई कट चुकी है, एक चौथाई शेष रही है, और डाल कटेगी, नीचे गिरेगा तो ना नीचे विषधर नागों से डसेंगे। कहते हैं लेकिन जब चारों तरफ से मौत के मुंह में है, जिस जो सहारा पकड़ा है वो सहारा भी बेसहारा होने वाला है, छूटने छिनने वाला है। उसी समय उसके मुंह के ऊपर कहते हैं एक शहद का छत्ता लगा हुआ, मधुमक्खी का छत्ता लगा, और उस मधुमक्खी के छत्ते से एक एक बूंद शहद की आ रही है, एक एक बूंद शहद की गिर रही है। अब उसने देखा देखा जैसे शहद की बूंद गिरते देखा, अपनी जीभ बाहर निकालता और उस स्वाद, उस शहद को अपने मुंह में ले लेता। उसने चारों तरफ से अपनी दृष्टि हटा के सिर्फ मधुमक्खी के छत्ते पर लगा दी कि कैसे वो बूंद नीचे आए और मैं जीभ निकाल के उसे अपने मुंह में ले लूं। उस मधु के शहद के मधु के स्वाद में वो मौत को भी भूल गया। नीचे भी मौत, ऊपर भी मौत। जिस सहारे को सहारा माना है इस डाल को, वो भी कटने वाली है, लेकिन बेफिक्र हो गया स्वाद में। ऐसे ही भगवान कहते हैं कि व्यक्ति चारों तरफ से मौत के मुंह से है, मृत्यु संसार सागर, मृत्यु रूपी संसार में फंसा हुआ है, लेकिन फिर भी उसे परमात्मा की संसार के विषय, भोग, वासनाएं, आसक्ति, अहंकार, उस स्वाद में उसे परमात्मा से दूर किए हुए, परमात्मा से दूर किए हुए, परमात्मा का विस्मरण है उसे, परमात्मा को भूला हुआ। तो भगवान कहते हैं जो मुझ में चित्त लगाने वाले हैं, चित्त उन्हीं का लगेगा जो मृत्यु को देख लेते हैं। जीवन और जगत के बीच में चारों तरफ से आए आ रही घिरे हुए मौत को में अपने को देख लेते हैं। तो जो मौत से घिरे हुए अपने को देख लेते हैं वो अमृत की खोज में निकलते हैं।
और सबसे बड़ा मौत का कारण तो, मौत का कारण तो ये हमारा अहंकार है। भगवान कहते हैं जो मुझमें चित्त लगाने वाले प्रेमी भक्तों को मैं शीघ्र ही मृत्यु रूप संसार से उद्धार करने वाला होता हूँ। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं, मय्येव मन आधस्त्वं मयि बुद्धिस्य निवेशया निवस्यसि मय्येव अता ऊर्ध्वं न संशया। भगवान कैसे, इसलिए हे अर्जुन, तू मुझमें मन को लगा और मुझमें ही बुद्धि को लगा, इसके उपरांत तू मुझमें ही निवास करेगा और मुझ, और इसमें कुछ भी संशय नहीं। भगवान कह रहे इसमें कुछ भी संशय नहीं है कि मुझमें मन को लगा, मुझमें ही बुद्धि को लगा, इसके उपरांत तू मुझमें ही निवास करेगा। तो पहली बात तो भगवान कहते हैं इसमें संशय नहीं है। देखो, जब तक ये संशय बना रहेगा समर्पण नहीं होगा, विश्वास नहीं होगा, प्रार्थना नहीं होगी, भजन नहीं होगा, भक्ति नहीं होगी। भक्ति में सबसे बड़ी कोई बाधा आती है तो संशय की। इसलिए गीता में भगवान कहते हैं संशयात्मा विनश्यति। संशयवान चित्त है तो मृत्यु को प्राप्त होगा, विनाश का कारण बनेगा। संशय से मुक्त, जब संशय से मुक्त हो जाए व्यक्ति, संशय से मुक्त हो जाए। अब संशय का कारण क्या है? मन को मुझ, मन को मुझमें लगा, बुद्धि को मुझमें लगा। देखो, जब तक ये अश्रद्धा होगी, भाव नहीं होगी, भक्ति नहीं होगी, प्रार्थना नहीं होगी। भाव और भक्ति के लिए, प्रार्थना के लिए संशय मुक्त मन चाहिए, संशय मुक्त चित्त चाहिए, श्रद्धावान चाहिए। अश्रद्धा में भाव कैसे होगा, भक्ति कैसे होगी? सोचो, जब तक ये अश्रद्धा है, भाव भक्ति नहीं होगी, प्रेम नहीं होगा। और श्रद्धा है, भाव है, भक्ति है, तो फिर संशय नहीं होगा। कभी भी आप देखो, जो आदमी बहुत संशय वाले होते हैं वो कहीं भी प्रेम नहीं कर पाते। जिस दिन प्रेम होता है संशय खत्म हो जाता है। प्रेम है, संशय है मृत्यु का भय, संशय है मृत्यु का भय, क्योंकि बड़ा सा बड़ा संशय क्या है? किसी का धन छिन जाए, पद छिन जाए, उस सबसे बड़ा क्या है? मौत का भय, मृत्यु का भय।
और जो प्रेम है वो है मृत्यु का निमंत्रण, वो है मृत्यु का स्वाद, वो है अहंकार का विसर्जन। जब तक ये मैं रहेगा प्रेम नहीं रहेगा, जब तक ये मैं रहेगा प्रेम नहीं रहेगा। और जब प्रेम आया तो मैं नहीं रहा, जब प्रेम आया तो मैं नहीं रहा, मैं से मुक्ति, अहंकार से मुक्ति। इसीलिए तो कबीर ने कहा, जब मैं था तब गुरु नहीं, जब मैं था तब गुरु नहीं, अब गुरु है मैं नहीं। जब मैं था तब गुरु नहीं, अब गुरु है मैं नहीं। प्रेम गली अति सांकरी, जामे दो न समय। कबीर कहते हैं जब गुरु मिला तब मैं नहीं मिल रहा, और जब मैं था तो गुरु ना मैं था, जब मैं रहा तो गुरु ना रहा। क्योंकि प्रेम का मार्ग ऐसा है कि परमात्मा और अहंकार दोनों साथ न चल पाएंगे। प्रेम और अहंकार मैं दोनों साथ नहीं चल पाएंगे। मैं गिरे तो ही परमात्मा आया, और प्रेम परमात्मा आया तो मैं गिरेगा ही। जैसे अंधेरा और प्रकाश एक साथ नहीं रह सकते। और असल में परमात्मा से अगर कहीं कोई दूरी है, परमात्मा से कोई दूरी है तो वो कोई दूरी है नहीं, वो सिर्फ इस मैं की दूरी है, मैं की दूरी है। वो खलील जिब्रान ने कहते एक प्रसंग लिखा, कहानी लिखी कि कोई व्यक्ति अपनी प्रेयसी के द्वार पर पहुंचा, कोई प्रेमी अपनी प्रेयसी के द्वार पर पहुंचा, और जब प्रेयसी के द्वार पर पहुंचा उसने द्वार खटखटाया। प्रेयसी ने पूछा कौन? उसने पूछा कौन? तो कहते इस आदमी ने कहा मैं। इसने कहा मैं, इस प्रेमी ने कहा मैं। कहते हैं द्वार बंद रहा, द्वार खुल ना सका, बंद रहा, वापस लौट गया। और कहते हैं कई साल बाद फिर जब आया दोबारा, विचार किया, चिंतन किया, फिर दोबारा आया, तो जब फिर आवाज, दरवाजा खटखटाया, आवाज आई कौन? तो उसने कहा तू, मैं नहीं तू। अब मैं नहीं रहा, तू ही तू है। ये परमात्मा के पास मैं और तू दोनों एक साथ नहीं रह पाएगा। मैं है तो तू नहीं है, तू है तो मैं नहीं। अगर परमात्मा ही है, प्रेम ही है, तो ये अहंकार नहीं टिकेगा। बूंद और सागर दोष एक साथ नहीं रह पाएंगे। बूंद है तो सागर से दूरी है, अलग है। और अगर सागर का स्वाद लिया तो बूंद विलय हो गई, बूंद की सीमाएं टूट गई, बूंद बूंद ना रही। ये अहंकार जिस दिन परमात्मा में विलय हो जाता तो अहंकार से जब मुक्त होते हैं तो परमात्मा का स्वाद ले पाते हैं। तो प्रेम में ये दोनों अहंकार नहीं चलेगा। अहंकार है तो परमात्मा से दूरी होगी।
जब तक ये मैं को हम संभालेंगे परमात्मा से। और कभी देखो, प्रेम प्रेम का स्व अनुभव ही है मैं से मुक्ति। जहाँ जहाँ हम प्रेम में होते हैं, वहाँ हम उतने अंश में हम मैं से मुक्त हो जाते हैं, जहाँ भी प्रेम हो। कभी कभी प्रेमियों को देखो, लैला मजनू जैसे वो मरने को भी तैयार, और प्रेमियों को देखो, प्रेमी एक दूसरे को प्रेम में ऐसे होते हैं कि आत्महत्याएँ कर लेते हैं। उनके लिए जीवन की कोई कीमत, प्रेम के आगे जीवन की कोई कीमत नहीं है। जीवन तुच्छ हो गया, प्रेम का महत्व ज़्यादा है। तो प्रेम में व्यक्ति अहंकार मुक्त हो जाता है। जब भी प्रेम में आता है, जहाँ भी प्रेम में आता है, जिसके प्रति भी प्रेम में आता है, वो मैं से मुक्त हो जाता है, अहंकार से मुक्त हो जाता है। तो भगवान कहते हैं, ऐसा व्यक्ति के मन में फिर संशय नहीं है, वो संशय मुक्त हो जाता है। और भगवान कहते हैं, मुझमें मन को लगाओ और मुझमें बुद्धि को लगाओ, तो पहले मन को लगा लो। भगवान ने इसलिए मन शब्द को पहले ले आए, मुझमें मन को लगा। मन जो है, भाव जो है, वो जन्म से आता है। कभी भी देखो एक बच्चे में, जब बच्चे में अभी तर्क नहीं है उसके पास, बुद्धि में विचार नहीं है, तर्क नहीं, लेकिन भाव है। एक बच्चे में भाव है, भाव की निर्मलता है, भाव है, प्रेम है। तो भाव तो जन्म से आता, प्रेम तो जन्म से आता है, और विचार, चिंतन, तर्क ये सीखे जाते हैं, ये दूसरों से लिए जाते हैं। शास्त्र पढ़ के आ जाए, व्यक्ति संगत, किसी संग, सत्संग से आ जाए, दूसरों से हम लिए थे। समाज से मिले, रस, परंपराओं से मिले, शास्त्र से मिले, ये विचार तर्क हम दूसरों से लेते हैं। बुद्धि की खुराक हम बाहर से लेते हैं, लेकिन मन का भाव, प्रेम जीवन के साथ जुड़ा, नैसर्गिक है, कुदरत से मिला है, वो परमात्मा से मिला, वो परमात्मा की भेंट है। तो भगवान कहते हैं मुझमें मन को लगा, जहाँ मन लग गया वहाँ सब बुद्धि पीछे लग जाए। कभी देखो जहाँ हमारा भाव है तो हम उसके पक्ष में तर्क दे लेते, तर्क पीछे आता है, भाव पहले बनता है, तर्क पीछे आता है। किसी के प्रति, किसी में हमारा मित्रता का भाव है तो उसके प्रति हम अच्छे अच्छे तर्क, उसके पक्ष में तर्क दे लेते हैं, और उसी व्यक्ति के साथ हमारा कुभाव आ जाता, भाव बदल जाता, कुभाव आ जाता, तो उसके विरोध में हम तर्क दे देते हैं।
हर व्यक्ति हर वस्तु कहते हैं ब्लैक एंड व्हाइट में। जब भाव है तो हमें उसका व्हाइट पक्ष दिख रहा, रोशनी वाला पक्ष दिख रहा, और अगर उसका कहीं कुभाव है तो अंधेरा पक्ष दिखेगा। तो भाव पहले बनते हैं, तर्क पीछे चलते हैं। तो परमात्मा के साथ, भगवान के साथ, भगवान कहते हैं पहले भाव बनाओ। जब भाव बनेगा, मीरा के पास भाव था, मीरा नृत्य करती, भाव था। लेकिन जब मीरा नृत्य करती है इस भाव में, मीरा को ये नहीं कि भगवान कहीं मीरा कहते मेरे सामने भगवान हैं, मैं भगवान को रोज हर समय हर पल देख रही है और भगवान को देख रही हैं, भगवान के साथ हैं, इसलिए मीरा का जो भाव थी, भक्ति थी, वो मीरा के कदमों में नृत्य बन जाता। अब वो जो भगवान मीरा को दिख रहा है वो दूसरों को नहीं दिखेगा। दूसरे लोग तो कहेंगे ये तो पागल हो गई, कहाँ भगवान दिख रहा है, कहाँ है भगवान, कौन है भगवान। लेकिन जिसके पास भाव है, भक्ति है, प्रेम की वो आंख है, उसे दिख रहा है, उसे दिख रहा है भगवान। और भाव के, भगवान के भाव में ही वो नृत्य कर रही है। आज कोई कुशल से कुशल तमाम नर्तकी, नर्तकियों को आप देखें, वो मीरा से अच्छा नृत्य कर सकती हैं, वो मीरा से भी ज़्यादा अच्छा नृत्य कर सकती हैं, मन में कुशलता है, उन्होंने एक ट्रेनिंग ली हुई है, एक प्रशिक्षण लिया हुआ है, और मीरा के पास कोई प्रशिक्षण नहीं था, लेकिन मीरा में एक भाव था, भक्ति थी। मीरा की गरिमा कुछ और थी, मीरा किसी और शिखर से पे पहुंची हुई थी, मीरा के अंदर, अंदर का आनंद कुछ और था। मीरा में जो सुगंधी, मीरा में जो सौंदर्य था, किसी और का था, परमात्मा का था। एक बार कहते हैं मीरा गा रही थी एक तारे पर, तो किसी ने कहा मीरा जरा राग से गाओ, लय से गाओ, ताल से गाओ। कि राग से गाओ, लय से गाओ, ताल से गाओ, ताल से नाचो। तो मीरा ने कहा राग या ताल हो या ना हो, भाव से गाओ, प्रेम से गाओ। राग हो या ना हो, भाव ताल हो या ना हो, लेकिन भाव से गाओ, प्रेम से गाओ। मीरा के स्वरों में, मीरा के गीत में, मीरा के नृत्य में राग ना रहा हो, ताल ना रहा हो, लेकिन भाव की प्रधानता थी। इसलिए मीरा मीरा हो गई। मीरा के अंदर वो परमात्मा उतरा, पर मीरा के जीवन का फूल खिला, मीरा एक सुगंधी से भर गई, सौंदर्य से भर गई। मीरा सारे सबके लिए एक आकर्षण थी।
भगवान कहते हैं, भाव की प्रधानता है। पहले भाव को लाओ और तर्क पीछे से आ जाएगा। पहले भाव को बनाओ, परमात्मा के प्रति भाव बनाओ। देखो, इस संसार में सब कुछ परमात्मा ने क्या क्या कुछ नहीं दिया है, उसे देखो, उसके साथ संबंध बनाओ कि परमात्मा का संबंध कितना हमारे जीवन। सामान घर में कोई पति, पत्नी, पता, पुत्र, कोई भी कोई सामान, छोटी सी चीज भी लाके देता है तो हम उसे कहते हैं मेरे पति ने दी, मेरे पिता ने दी, मेरे पुत्र ने दी, मेरी पत्नी ने दी। लेकिन सोचो, और बार बार ये कहते हैं मेरा पिता, मेरा पति, मेरा पुत्र, मेरा पत्नी, बार बार मेरा मेरा कहते हैं, लेकिन परमात्मा को कभी मेरा कहते हैं? और परमात्मा ने कितना कुछ दिया, कितना कुछ दिया, जीवन मिला परमात्मा से, जीवन चल रहा है परमात्मा से, परमात्मा के अनंत अनंत उपकार और परम परमात्मा की ही अनंत अदृश्य भुजाएँ हमें संभाले हुए हैं, उसके हाथ संभाले हुए हैं, लेकिन हम फिर परमात्मा को कभी कहते हैं मेरा। संसार के व्यक्ति और वस्तुओं के विरह में हम कितना रोते हैं, आँसू कितना बहाते हैं, लेकिन परमात्मा के विरह में कभी दो बूंद आँसू आए? अगर परमात्मा के विरह में कभी दो बूंद आँसू आए होते तो उन आंसुओं का सौंदर्य कुछ और होता, उनका मूल्य कुछ और होता, उनकी सुगंधी कुछ और होती। संसार के लिए तो खूब रोए। भगवान कहते हैं जो अपने भाव को मुझमें लगाते हैं, अपने मन को मुझमें लगाते हैं, बुद्धि को मुझमें लगाते हैं, वो फिर भगवान में ही निवास करेगा। इसमें कोई संशय नहीं, भगवान में निवास करेगा, क्योंकि परमात्मा में ही परमात्मा जब सर्वत्र है, सर्वव्यापी है, तो निवास कहाँ होगा? परमात्मा से अलग कोई जगह होगी जहाँ उसका निवास हो? जब परमात्मा सर्वव्यापक है, सर्वत्र है, तो उसका निवास सदा परमात्मा में होगा, लेकिन उसके लिए भाव चाहिए। क्योंकि अब मीरा, मीरा ये नहीं कि खाली मंदिर में जाके नाचती है, मीरा गलियों में नाचती है, सड़कों पे नाचती है। लोग कहे मीरा भई बावरी, लोग कहे मीरा भई बावरी, सास कहे कुलनासी है। लेकिन लोगों को घर के लोग नहीं समझे, दूसरे भी ना समझे। मीरा खाली मंदिर में नहीं नाचती, गलियों में भी नाच रही है, क्योंकि मीरा के लिए हर जगह परमात्मा है, हर जगह कृष्ण है, हर जगह मंदिर है। मन, मीरा के लिए हर जगह मंदिर है, हर जगह कृष्ण है। लाली मेरे लाल की जित देखूँ तित लाल, लाली देखन मैं गई मैं भी हो गई लाल। अब मीरा को भगवान हर जगह दिखते, हर जगह परमात्मा दिखता है। मीरा किसी और भाव में है, मीरा ने कुछ और ही स्वाद लिया है।
भगवान कहते हैं, ऐसा व्यक्ति जो मुझमें मन को लगा, बुद्धि को लगा के और उसके उपरांत मुझमें ही निवास करेगा, इसमें कोई संशय नहीं है। जिस दिन व्यक्ति देख लेता कि परमात्मा से अलग कुछ है नहीं, परमात्मा से भिन्न कुछ है नहीं, सागर की हर लहर सागर है, सागर की हर लहर सागर, जिस दिन ये देख लेता उस दिन उसके मन में संशय कहाँ रहेगा। कहते हैं भगवान बुद्ध के पास कोई व्यक्ति आता और भगवान बुद्ध से कहा कि संसार कैसे छोड़ूं, संसार की आसक्ति कैसे छूटे, संसार का राग द्वेष कैसे छूटे। तो भगवान बुद्ध ने कहा, छोड़ने की बात ना कहो, जो है उसको जानो, जो है उसे जानो। और जिस दिन तुम्हें जो है वो दिख जाएगा। अब बुद्ध ने कहा, किसी घर में आग लगी हो, किसी के घर में आग लगी हो तो वो ये नहीं पूछेगा कि घर से आग से कैसे निकले, वो ये नहीं पूछने जाएगा कि इस आग से कैसे निकले। जिस दिन आग आग दिख गई, संसार दुख दिख गया, संसार मृत्यु सागर दिख गया, उस दिन तुम अमर अमृतत्व के खोज में जाओगे, अमृत की खोज में जाओगे। जिस दिन देखा ये संसार मृत्यु की तरफ लेके जा रहा है, तो उस शाश्वत को खोजोगे, सत्य को खोजोगे, सनातन को खोजोगे, अमृत को खोजोगे, लेकिन दिख जाए। और जिससे दिखे ना, जैसे आग ही नहीं दिख रही कि आग, मकान में आग लगी है, वो कहेगा कोशिश करेंगे, निकलने की कोशिश करेंगे। निकलने की जब कोई आदमी कहता है निकलने की कोशिश करेंगे तो इतना ही अर्थ है कि इसे आग का एहसास नहीं है कि आग लगी हुई है, इसने आग को देखा नहीं है। जिस दिन आग को देख लेगा कि महल, जिस महल में हम बैठे हैं, जिस भवन में हम बैठे हैं, वो आग से घिर रहा है चारों तरफ से, एक छलांग लगाएंगे बाहर निकलने का, और वो छलांग परमात्मा में होगी, वो छलांग परमात्मा में होगी। फिर संसार से द्वेष नहीं होगा, प्रेम होगा। संसार से पलायन का अर्थ ही नहीं कि संसार से भागेंगे नहीं पीठ करके, क्योंकि जो संसार की तरफ भाग रहे हैं उसमें भी कारण संसार है, उन्हें सुख दिख रहा है संसार की तरफ, संसार की तरफ मुंह करके दौड़ रहे हैं कि संसार में सुख है, धन में सुख है, परिवार में सुख है, बस व्यक्ति वस्तुओं में सुख है, तो संसार की तरफ मुंह करके दौड़ रहे। दूसरा व्यक्ति कह रहा है संसार में दुख है, अशांति है, बंधन है, तो संसार से पीट करके भाग रहा। एक संसार की तरफ भाग रहा, एक संसार से दूर भाग रहा, लेकिन दोनों में कारण संसार है, दोनों में कारण संसार है।
दोनों ने मूल संसार को दिया। जिस दिन उसे संसार की जगह परमात्मा दिख गए, लहर की जगह सागर दिख गए, तो कहेगा भागने का कहाँ उपाय, सब जगह परमात्मा है। तो संसार में रहते हुए भी वो सब परमात्मा में रह रहा है। संसार में रहते हुए भगवान कहते उसका निवास मुझमें हो जाएगा। अब वो घर में रह रहा, घर में नहीं रह रहा, परमात्मा में रह रहा। वो परिवार में रह रहा, परमा-, परिवार में नहीं रह रहा, परमात्मा में रह रहा। हर वस्तु, व्यक्ति, क्रियाकलाप, व्यवहार में उसे एक परमात्मा की ही दृष्टि आएगी। एक परमात्मा ही सब और है, एक परमात्मा ही सब और है। ऐसा जागरण आ जाए, ऐसा होश आ जाए, ऐसा ज्ञान आ जाए, तो भगवान कहते ऐसा व्यक्ति मुझमें ही निवास करेगा, इसमें कुछ भी संशय नहीं, मुझमें ही निवास करेगा। क्योंकि जब तक व्यक्ति को लहर दिख रही तो कहेगा मैं लहर में रह रहा हूं, और जिस, जिस दिन उसकी दृष्टि व्यापक हुई कहेगा लहर नहीं, लहर भी सागर में है, लहर भी सागर में है, तो फिर वो कहेगा मैं लहर में नहीं रह रहा, मैं सागर में रह रहा। एक छोटा सा तिनका अगर लहर में तैर रहा है, लहर में तैर रहा, तो वो ये भी कह सकता है मैं लहर में तैर रहा। और जिस दिन ज्ञान होगा उस दिन ये कहेगा मैं सागर में तैर रहा। लहरें बनती और बिगड़ती हैं, आती और जाती हैं, सागर शाश्वत है, शाश्वत सागर नित्य है। ऐसे ही संसार बनता और बिगड़ता है, मिलता और बिछुड़ता है, लेकिन परमात्मा शाश्वत है, परमात्मा नित्य है। तो भगवान कहते हैं परमात्मा नित्य है, ऐसे व्यक्ति परमात्मा में उसका नित्य निवास होगा, परमात्मा से दूरी ना होगा, परमात्मा नित्य निवास। और जब जिसमें परमात्मा में नित्य निवास है तो परमात्मा में पूर्ण विश्राम है। सब कुछ करते हुए भी वो अकर्ता है, भोगते हुए भी अभोक्ता है। तो भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति जो मुझ में मन को लगा, बुद्धि को लगा सके, इसके उपरांत मुझमें ही निवास करेगा। क्योंकि मन और बुद्धि यही तो दो बाधाएँ हैं, यही तो दीवाल है। जब दीवाल टूटी नाम रूप की, तो असीम के साथ जुड़ गया, विराट के साथ जुड़ गया, शाश्वत के साथ जुड़ गया। और फिर जो बुद्धि विपक्ष में तर्क दे रही थी, अब पक्ष में तर्क दे। ऐसा नहीं कि अब भगवान शंकराचार्य जैसे लोगों को देखो, बड़े बुद्धिवादी लोग थे। भगवान शंकराचार्य जैसे लोग बड़े बुद्धवादी थे, बड़े तार्किक थे, कोई ये नहीं कि तार्किक नहीं थे। महाप्रभु चैतन्य देव ने बड़े शास्त्र पढ़े थे, बड़े तर्क शास्त्र पढ़े थे।
शंकराचार्य ने बहुत तर्क पढ़ा पढ़ा था, शास्त्र पढ़े थे, लेकिन अब वो तर्क, वो शास्त्र उनके भक्ति के पक्ष में, वो तर्क क्योंकि भाव पहले बन गया, जब भाव बन गया तो तर्क उसके अनुकूल चलने लगा। व्यक्ति पहले भाव बनाता है, फिर तर्क उसके पीछे चलता है। लेकिन जो तर्क को पहले रखे, भाव पीछे, वो नहीं, वो तो ऐसे है कि गाड़ी बैल आगे है, गाड़ी पीछे, तब तो ठीक से चलेगी, भाव आगे है, तर्क पीछे चलेगा। लेकिन किसी ने तर्क को आगे रख दिया, तो उल्टा कर दिया, गाड़ी आगे कर दी, बैल पीछे कर दिया, कोई नहीं चलेगा। कभी भी जीवन में आप देखो, पहले भाव बनता है, फिर तर्क आता है। पहले मन, पहले भगवान कहते हैं मन पहले, फिर बुद्धि उसके पीछे आती है। और जिसने मन बुद्धि दोनों परमात्मा के साथ जोड़ दिए हों, वो हर पर हर क्षण परमात्मा में ही निवास कर रहा, उसका नित्य निरंतर निवास परमात्मा में ही होगा, इसमें संशय नहीं है। आज हम यहीं विराम करते हैं। मेरा सभी को प्रणाम। हरिओम।